एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल MULTIBAGGER HUNT में। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि इस चैनल में हम स्टॉक्स का 360 डिग्री रिव्यू करते हैं और साथ ही साथ मार्केट और बिजनेस रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को भी डिस्कस करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज जिस स्टॉक के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं उस स्टॉक का नाम है Maruti Suzuki लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, इंडिया की सबसे भरोसेमंद कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, जिसका ब्रांड जो है बहुत ही ट्रस्टवर्दी है इंडिया में। तो देखिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, अगर आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप किसी भी फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प से कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो कंपनी की शुरुआत हुई थी वो कंपनी स्टैब्लिश हुई थी 1981 में, और आपको ये जानकर बहुत ही हैरानी होगी दोस्तों कि इस कंपनी के जो है फाउंडर थे वो कोई और नहीं दोस्तों, संजय गांधी थे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है 1981 में Maruti Suzuki को जो है स्टैब्लिश किया था। Collaboration of Japanese Suzuki Motors and Maruti Udyog Limited. जी हाँ दोस्तों, उसका जो है पुराना जो नाम था उसका नाम था मारुति उद्योग लिमिटेड, जिसमें जो है उसके कोलैबोरेशन किया गया था सुजुकी मोटर्स के साथ, जो कि जापानीज़ कंपनी है। 1982 में ये कोलैबोरेशन हुआ था। उस समय जो है सुजुकी मोटर्स जो है इसमें एक माइनॉरिटी स्टेक होल्डर थी दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, 1987 में सुजुकी मोटर्स ने जो है इसमें अपना स्टेक जो है 26% से बढ़ाकर 40% तक कर दिया था दोस्तों। 1992 में देखिए दोस्तों, जब इंडिया लिबरलाइज हुआ, इंडिया में इकोनॉमी को जो है खोला गया जो है प्राइवेट प्लेयर्स के लिए, उस समय कंपनी ने सुजुकी मोटर्स ने जो है इस कंपनी की पोटेंशियल को देखते हुए और इंडिया का जो है वास्ट मार्केट को पहचानते हुए देखिए दोस्तों, इस कंपनी में जो है अपना स्टेक को देखिए 40% से बढ़ाकर 50% कर दिया गया। देखिए दोस्तों, तो इसमें देखिए दोस्तों कि इसकी जो है सब्सिडरी, ये जो Maruti Suzuki है ये सब्सिडरी है सुजुकी मोटर कॉरपोरेशन की, जो कि जापानीज कंपनी है। In 2013 again they Suzuki Motors increase their stake to 56.21%। 2013 में देखिए सुजुकी मोटर्स ने दोबारा से अपना जो है स्टेक को है 56%, uh, 56.21% तक बढ़ा दिया। देखिए दोस्तों, तो इस तरह से ये जो है कंट्रोलिंग स्टेक जो है इसमें इंजॉय करती है। एक और जो सबसे बड़ी बात इस कंपनी के बारे में ये है दोस्तों कि ये इंडिया की जो है जो मार्केट शेयर है automobile सेक्टर का, उसका जो है 50% से भी ज़्यादा जो है डोमिनेट करती है। देखिए दोस्तों, तो यानी कि 50% मार्केट शेयर में इस कंपनी का जो है डोमिनेंस है, इस, इस कंपनी का जो है कब्जा है। तो थोड़ा और जान लेते हैं इस कंपनी के बारे में दोस्तों कि ये जो है आपकी, आपको पता ही है कि ये सबसे बड़ा ब्रांड है इंडिया में ऑटोमोबाइल्स का। बहुत ही ज़्यादा लोग जो है इसको ट्रस्ट करते हैं, इसकी जो है आफ्टर सेल सर्विस, इसकी जो है रीसेल वैल्यू और जो है वैल्यू फॉर मनी जो है ये प्रोवाइड करती है कंपनी, उसके मामले में ये जो है बेजोड़ कंपनी है। देखिए दोस्तों कि इसकी जो है किसी के साथ भी जो है आप कंपैरिजन नहीं कर सकते, इसीलिए जो है इतना ज़्यादा अच्छा ये मार्केट शेयर, इतना बड़ा मार्केट शेयर ये जो है ओन करती है और कब्जा के रखा हुआ है इंडियन मार्केट में। तो देखिए दोस्तों, टू मैन्युफैक्चरिंग साइट्स, उसकी जो है दो मैन्युफैक्चरिंग साइट्स हैं गुरुग्राम एंड मानसेर में, दो आर एन डी सेंटर्स हैं रोहतक हरियाणा में और गुरुग्राम हरियाणा में, दिल्ली में जो है इनका हेडक्वार्टर है और अभी तक जो कि जुलाई 2018 तक देखिए दोस्तों उन्होंने दो करोड़ गाड़ियाँ जो है बेच दी हैं ऑलरेडी इंडियन मार्केट में। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही बड़ा नंबर है, दो करोड़ गाड़ियाँ, ट्वेंटी मिलियन कार्स। देखिए दोस्तों, इंडिया के अलावा they export to 95 countries. India में मैन्युफैक्चर करके करके जो है 95 कंट्रीज़ को जो है एक्सपोर्ट करते हैं। जो मेजर कंट्रीज़ हैं उनका उनका नाम है Chile, Uruguay, South Africa, Nepal. और इसी तरीके से देखिए बहुत सारी जो है सर्विसेज भी ये प्रोवाइड करती है अपनी सब्सिडरीज़ के द्वारा, जैसे कि Maruti insurance, Maruti auto card, Maruti genuine parts, Maruti genuine accessories, इस प्रकार के सर्विसेज भी ये प्रोवाइड करती है। आपके सामने मैंने दो बेहतरीन मॉडल लगाए हैं Maruti suzuki के, एक है मारुति बेलेनो और एक है बहुत ही जो है famous car Maruti Suzuki Dzire, जो कि one of the famous car रही है Maruti suzuki की, पिछले चार पाँच सालों से जो है टॉप सेलिंग कार रही है। थोड़ा इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं, परफॉर्मेंस पैरामीटर्स देख लेते हैं दोस्तों कि किस तरह की जो है इसकी पास्ट में परफॉर्मेंस रही है। जी हाँ देखिए दोस्तों, 2016 में जो इसने सेल करी थी वो थी 57,538 करोड़ की। 2017 की जो इसकी सेल है वो है 68,034 करोड़ की। 2018 में जो इसकी सेल है 79,762 करोड़ की और 2019 में जो इसकी सेल है वो है 86,020 करोड़ की। तो देख सकते हैं आप, देखिए दोस्तों जो सेल है, जो सेल का जो ग्राफ है वो कंटिन्यूसली बढ़ता जा रहा है। बट अगर आप थोड़ा गौर से अगर आप परसेंटेज वाइज देखेंगे दोस्तों तो नाइन एटीन और नाइनटीन के बीच में जो परसेंटेज ऑफ इंक्रीज है सेल्स का वो थोड़ा कम हुआ है। देखिए दोस्तों, तो ये जो मेजर रीज़न जो इसका रहा है वो है 2019 में जो है automobile सेक्टर में जो स्लो डाउन हुआ है। इसकी वजह को भी हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसका जो प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट देख लीजिए, 2016 में जो इसने नेट प्रॉफिट कमाया था वो था 5364 करोड़ का। 2017 में जो इसने नेट प्रॉफिट कमाया था वो था 7350 करोड़ का। 2018 में प्रॉफिट देखिए 7721 करोड़ का जो है इसने प्रॉफिट कमाया है। और 2019 देखिए 7500 करोड़ का इसने ऑलमोस्ट प्रॉफिट कमाया। तो देख सकते हैं आप 2019 में जो है इसका प्रॉफिट जो है गिर गया है। देखिए दोस्तों, तो इसका जो मेजर रीजन जो मैं डिस्कस करने वाला था देखिए दोस्तों वो ये है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और सुप्रीम कोर्ट ने जो है 2020 अप्रैल 2020 से बी एस सिक्स जो है मैंडेटरी कर दिया था इंडिया में, यानी कि बी एस सिक्स गाड़ियाँ ही बिकेंगी आफ्टर अप्रैल 2020, यानी कि अभी। मेजर जो रीज़न रहा है इनकी सेल्स और उनका जो प्रॉफिट जो है ड्रॉप होने का, वो रीज़न रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ और इंडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और सुप्रीम कोर्ट ने अप्रैल 2020 से देखिए दोस्तों बी एस सिक्स गाड़ियाँ, जो बी एस सिक्स नॉर्म्स होता है उसको जो है कंपलसरी कर दिया था, यानी कि अप्रैल 2020 से कोई भी जो है बी एस फोर की गाड़ियाँ नहीं बिकेंगी। तो फिर क्या हुआ दोस्तों कि मार्केट में ऐसा लोगों को जब लगा कि बी एस सिक्स गाड़ियाँ ही बिकेंगी अप्रैल के बाद, तो उन्होंने जो है बी एस फोर गाड़ियों को ख़रीदना और उनकी जो है क्यूरियोसिटी बी एस फोर गाड़ियों के लिए जो है कम हो गई है, तो कम हो गई थी देखिए दोस्तों। तो इससे क्या हुआ कि उन्होंने जो है बाय इतना नहीं की ऑटोमोबाइल्स, तो इसलिए जो है स्लो डाउन हो गया था। उन्होंने सोचा कि डायरेक्ट जो है थोड़ी देर होल्ड करते हैं, थोड़े महीने रुकते हैं और अप्रैल में डायरेक्ट बी एस सिक्स गाड़ियाँ ही खरीदेंगे। तो इस ये वजह था, थोड़ा सेंटिमेंट्स में था, थोड़ा पॉलिसीज़ जो है इतनी क्लियर नहीं थी, इसकी वजह से जो है इनकी सेल्स जो है ड्रॉप हुई थी और प्रॉफिट में भी इसका असर दिख रहा है आपको। तो थोड़ा ईपीएस देख लेते हैं दोस्तों। तो 2016 में जो इसका ईपीएस है वो है 178 का जो है इसने ईपीएस है। 2017 में जो इसका ईपीएस है वो 243 का है, 2018 में 256 का है और 2019 में 248 का है। देख सकते हैं आप ईपीएस में भी गिरावट हुई है दोस्तों, जैसे कि नेट प्रॉफिट कम हुआ है उसी के कारण जो है अर्निंग पर शेयर भी जो है कम हो गया है दोस्तों। तो देख लेते हैं दोस्तों, थोड़ा टेक्निकल सेटअप देख लेते हैं कि टेक्निकली जो है इसके शेयर ने अभी जो है स्लो डाउन हुआ है, इसकी परफॉर्मेंस थोड़ी कम हुई थी, परफॉर्मेंस जो है इसने नेट सेल थोड़ी कम हुई है, तो उसका जो है इम्पैक्ट क्या रहा उसके जो है शेयर पे। तो देख सकते हैं दोस्तों अभी जो हम देख रहे हैं ये जो शेयर है छः पिछले छः महीने का है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें जो है कोरोना वायरस का जो इम्पैक्ट है, जो लॉकडाउन का इम्पैक्ट है और जो कोरोना वायरस का सेल ऑफ हुआ था मार्च जो है 24 तारीख को, तो उसकी वजह से जो है शेयर में काफ़ी गिरावट हो गई थी। देखिए दोस्तों, तो जो है लास्ट सिक्स मंथ्स का जो इसका हाई है देखिए दोस्तों वो है 7521 का, और ये जो बनाया था उसने 18 जनवरी 2020 को बनाया था। और देखिए जो लो बनाया है इसने देखिए दोस्तों वो है 4001 रुपये का, और वो बनाया है इसने 3 अप्रैल को। जी हाँ दोस्तों, रिसेंटली इसने जो है अपना लो टच किया है, वो है 4001 रुपये का। और जो करंटली ये ट्रेड कर रहा है, ये ट्रेड कर रहा है अराउंड 5350 के अराउंड ट्रेड कर रहा है as on second of May 2020। तो देख लेते हैं दोस्तों इसका जो share holding pattern, share holding pattern से आपको पता चलता है कि किस तरह का कॉन्फिडेंस जो है कंपनी में जो है स्ट्रॉन्ग लोगों का है, स्ट्रॉन्ग जो हैंड्स है उनका जो है किस तरह का जो है इसमें कंट्रीब्यूशन है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि प्रमोटर्स 56.21% होल्ड करते हैं, प्रमोटर्स यानी सुजुकी मोटर्स यानी जापानीज कंपनी जो कि इसकी पेरेंट कंपनी है। और एफ I I's और एफ पी I's देखिए fifty twenty three point one eight percent hold करते हैं। डी I I's और हमारे म्यूचुअल फंड्स देखिए 15.61% होल्ड करते हैं। और पब्लिक के पास जो इंडियन पब्लिक है उसके पास अराउंड 5% का जो है स्टेक है। तो इस तरह से देख सकते हैं अराउंड 95 टू 94% जो है काफ़ी जो है स्ट्रॉन्ग हैंड्स में जो है ये कंपनी है, काफ़ी स्टेबल जो है इसका शेयर रहता है। तो देख सकते हैं दोस्तों प्रमोटर कॉन्फिडेंस, ये स्लाइड में हमेशा इसी तरह से लिखता हूँ कि प्रमोटर कॉन्फिडेंस यानी कि प्रमोटर आपको अभी जो है एक साल के मैं जो है आपको फिगर दिखाता हूँ कि प्रमोटर का जो है स्टेक किस तरह से जो है वेरी किया है, उससे आपको पता चलता है कि प्रमोटर्स जो है इस पर आप उसका जो है कंपनी पे जो है भरोसा है या घट रहा है या बढ़ रहा है। तो आप इससे जो है एनालाइज कर सकते हैं कि वो प्रमोटर जो है इस कंपनी से क्या एक्सपेक्ट करता है फ्यूचर में। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि 2018 दिसंबर से 2019 दिसंबर तक आप देख सकते हैं कंटिन्यूस सेम जो है प्रमोटर होल्डिंग रही है, तो इससे पता चलता है काफ़ी स्टेबल ये स्टॉक है।
तो थोड़ी अब मैं जो बात करने वाला था दोस्तों कि जैसे मैंने स्लाइड में भी लिखा था कि ये ब्रेकिंग न्यूज़ जो कंपनी के बारे में आई है वो अब हम आपको रिवील करेंगे। तो जो ब्रेकिंग न्यूज़ आई है दोस्तों वो ये है कि हर मंथ के एंड में जो है ऑटोमोबाइल्स जो कंपनीज़ हैं वो अपने जो है सेल्स के नंबर पोस्ट करती हैं कि उस मंथ में उन्होंने कितना सेल किया है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये Maruti Suzuki की इतिहास में अपने 31 36 इयर्स के इतिहास में देखिए दोस्तों, ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जब उनके इस मंथ में किसी भी एक मंथ में कोई भी यूनिट जो है डोमेस्टिक मार्केट में नहीं बिकी है दोस्तों। ना सिर्फ मारुति की दोस्तों, किसी भी automobile कंपनी की कोई भी यूनिट नहीं बिकी है अप्रैल 2020 में। और दोस्तों ये इसका कितना बड़ा सिग्निफिकेंस है और कितना डीप ये हो सकता है। देखिए दोस्तों इसकी जो डीप एनालिसिस अगर हम करेंगे, अगर आप थोड़ा ध्यान से अगर इसको सोचने जाएंगे, थोड़ा डीपली इसको एनालाइज करेंगे तो आपको जो है बहुत बड़ी बातें आपको जो है पता चलेंगी। तो वही हम इसमें एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने ये ग्राफ लगाया है, आप देख सकते हैं अप्रैल 2019 का लगाया और अप्रैल 2020 का लगाया। अप्रैल 2020 में एज यूजुअल देखिए जीरो यूनिट सेल हुई हैं और अप्रैल 2019 को अगर आप देखेंगे तो उसमें एक लाख इकतीस हज़ार तीन सौ पिचासी, one lakh thirty one thousand three hundred eighty five unit sales हुई हैं। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि कितना बड़ा ये इम्पैक्ट रहा। अप्रैल का जो लॉकडाउन है उससे कितना बड़ा इम्पैक्ट रहा इंडियन इकोनॉमी पे। आप समझ सकते हैं एक लाख इकतीस हज़ार गाड़ियाँ जो हैं सिर्फ मारुति की नहीं बिकी, तो उससे आप समझ सकते हैं कि गवर्नमेंट को कितना बड़ा लॉस हुआ। आप समझिए इसका जो है मल्टीप्लाइंग इफेक्ट समझिए जो है इंडियन इकोनॉमी पे, गवर्नमेंट को कितना बड़ा टैक्स का जो है लॉस हुआ। इतनी बड़ी जो इन्होंने जीडीपी को जो इतना सपोर्ट देने वाले थे एक लाख इकतीस हज़ार गाड़ियाँ बेच के, और ये तो सिर्फ मारुति और भी जो कंपनीज बेचती तो अराउंड दो ढाई लाख कम गाड़ियाँ जो है इंडिया में बिक जाती हैं एक महीने में। तो आप समझिए कि कितना बड़ा जीडीपी को जो है लॉस हो गया है। देखिए दोस्तों, तो उसका जो है इम्पैक्ट जो है अभी आपको जो है इसके शेयर में ज़रूर दिखेगा दोस्तों। अभी जो आने वाले टाइम है जब इन्होंने ये नंबर्स पोस्ट किए हैं देखिए दोस्तों, तो आपको जो है इसका इम्पैक्ट देखिए ज़रूर देखने को मिलेगा। थोड़ा री, रिसेंट जो है इसके जो डाटा को जो है कंपेयर करने की कोशिश की है मैंने। देखिए दोस्तों, तो यहाँ पे जो है फरवरी 2020 का मैंने डाटा लगाया है और देखिए अप्रैल उसके दो महीने बाद का मैंने डाटा लगाया। तो आप देखिए अप्रैल में एज यूजुअल जीरो गाड़ियाँ बिकी हैं और अब फरवरी 2020 को देख लीजिए आप, देखिए दोस्तों तो एक लाख तैंतीस हज़ार सात सौ गाड़ियाँ, यानी कि कोरोना वायरस था पर लॉकडाउन से पहले जस्ट पहले वाले मंथ में आप देखिए एक लाख तैंतीस हज़ार गाड़ियाँ ये बेचे हैं। तो यानी कि इनकी जो डिस्ट्रीब्यूशन, इनकी जो सप्लाई, ये सब चेन, जो इनके प्रोडक्ट की डिमांड है, उन सब में इतनी कमी नहीं थी। देखिए दोस्तों, सिर्फ लॉकडाउन का जो है ये जो इम्पैक्ट हुआ है, और इससे देखिए आप देखिए दोस्तों इसका जो मल्टीप्लाइंग इफेक्ट भी आपको देखने को मिलेगा इंडियन इकोनॉमी पे।
तो देखिए दोस्तों, इसका जरा फ्यूचर आउटलुक देख लेते हैं। और ये जो फ्यूचर आउटलुक, मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, ये फ्यूचर आउटलुक जो मैंने यहाँ पे लिखा है वो मैंने ये एज्यूम करके लिया है कि अगर हम जो है पोस्ट कोरोना वायरस अगर हम जो है नॉर्मल कंडीशन में वापस पहुँच जाते हैं तब जो है कंपनी का जो है फ्यूचर किस तरह से रहने वाला है। कोरोना के कारण तो आपको पता ही है दोस्तों, काफ़ी वॉलेटाइल रहने वाला है पूरे मार्केट में, हर कंपनी का जो है जो शेयर है वो काफ़ी वॉलेटाइल रहने वाला है। तो आपको जो है ट्राई करना चाहिए कि जितना लो हो सके उतने लो लेवल पे आप जो है किसी भी शेयर को बाय कीजिए, और अगर बाय भी कर रहे हैं तो बल्क बाय प्लीज़ अवॉइड कीजिए। तो देखिए दोस्तों, automobile industry is the backbone of any country's manufacturing sector. तो automobile इंडस्ट्री जो है किसी भी कंट्री की मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की जो बैकबोन होती है दोस्तों, और खासकर इंडिया में तो ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी बैकबोन है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग जो है इंडिया कुछ ज़्यादा करता नहीं है, तो automobile भी जो है ज़्यादा मैन्युफैक्चर होता है। तो ये जो इसका जो कंट्रीब्यूशन है इंडिया की जीडीपी में है वो अराउंड पॉइंट फाइव से लेकर वन परसेंट तक। तो देखिए दोस्तों, government focus on clean energy use in vehicles. जैसे कि आपको पता है दोस्तों कि गवर्नमेंट जो है अभी जो है रिसेंटली गवर्नमेंट ने पुश देना स्टार्ट कर दिया है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को, क्लीन एनर्जी को। वो ट्राई कर रहे हैं कि जो है पॉल्यूशन कम से कम हो, ऑयल पे जो हमारी डिपेंडेंस है उसको जो है कम से कम किया जाए। तो इसके लिए जो है गवर्नमेंट जो है automobile सेक्टर से भी कंट्रीब्यूशन चाहती है और चाहती है कि वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे जल्दी से जल्दी स्विच करे। तो देख लेते हैं दोस्तों, अगर ये कंपनी अपने आप को जो है इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में जो है इस्टेब्लिश कर पाती है, उस टेक्नोलॉजी को जो है क्रैक कर पाती है, तो देखिए दोस्तों इसका इतना बड़ा ब्रांड है कि ये जो है अपना मार्केट शेयर तो बचाएगी ही, बल्कि जो है अपना मार्केट शेयर गेन भी कर सकती है। तो देखते हैं दोस्तों इसने जो है इस फील्ड में क्या काम किया है। The company is working actively to increase the production of C N G powered vehicles. देखिए अल्टरनेटिव फ्यूल्स के लिए देखिए दोस्तों कंपनी जो है बहुत पहले से ही काम कर रही है। आपको पता ही है वैगन are आती ही है जो कि सी एन जी किट के साथ आती है। तो ये वन ऑफ द पहली कंपनी है, वन ऑफ द फर्स्ट कंपनी है इंडिया में जो कि सी एन जी किट के साथ जो है गाड़ियाँ बेचती थी इंडिया में। तो अभी भी जो है ये इस तरह की गाड़ियाँ बेचती है और अब तो जो है ज़्यादा जो है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के साथ जो है इन गाड़ियों को जो है इंडिया में बेचती है। सुजुकी जो इसकी पेरेंट कंपनी है, Suzuki motor is working along with Toyota for developing electrical vehicles. तो देखिए सुजुकी मोटर्स और टोयोटा ने जो है कोलैबोरेशन किया है ताकि वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को जो है उसकी फीजिबिलिटी और प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस को जो है क्रैक कर सके। प्रैक्टिकली देखिए गाड़ियाँ तो बहुत बन गई हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, बट इंडिया के इन्वायरमेंट पे सूटेबल जो गाड़ियाँ हों और जो है प्रैक्टिकली फीजिबल हों, उस तरह की गाड़ियाँ जो हैं वो ट्राई कर रहे हैं डेवलप करने की और उसको जो है क्रैक करने की। देखिए company believes that the objective of reducing oil consumption and pollution can be achieved by using CNG vehicles, hybrid cars and biofuel cars. तो देखिए दोस्तों इस तरह से वो ट्राई कर रहे हैं कि जो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मोटिव है उसको जो है फुलफिल करने के लिए वो ट्राई कर रहे हैं कि सीएनजी कार्स को भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाए और हाइब्रिड कार्स को भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाए और बायोफ्यूल कार को भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाए ताकि जो है हमारी ऑयल पे जो है डिपेंडेंस कम हो। देखिए अना Maruti Suzuki announced launch of electric vehicle in India by 2020 end. देखिए 2019 में उन्होंने जो है ये अनाउंसमेंट की थी कि 2020 के जो है एंड में वो है अपना जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल जो कि कॉमर्शियली जो अवेलेबल होगा, जो प्रैक्टिकल यूज़ के लिए अवेलेबल होगा, उसको जो है लॉन्च कर देंगे। और ये बहुत ही बड़ी बात थी देखिए दोस्तों 2019 में जब उन्होंने ये एक बात कही थी, तो यानी कि वो फुली प्रिपेयर्ड हैं अपने आप को जो है इस टेक्नोलॉजिकल शिफ्ट के लिए। क्योंकि देखिए दोस्तों ये automobile सेक्टर में जो है काफ़ी बड़ा ट्रांजिशन आ जाएगा अगर आप जो है ऑयल से जो है ऑयल रन ऑयल ड्रिवन गाड़ियों से जो है इलेक्ट्रिक ड्रिवन गाड़ियों पे शिफ्ट हो गए तो। तो इसलिए अभी तक जो कंपनी लीडर थी ऑयल ड्रिवन गाड़ियों में, जैसे कि Maruti suzuki, उसको जो है अपने आप को अस्तित्व को, अपने एग्जिस्टेंस को बचाना है तो उसको जो है टेक्नोलॉजिकल शिफ्ट दिखाना ही होगा देखिए दोस्तों। अदरवाइज जो उनका हाल होगा वो नोकिया की तरह हो जाएगा। बहुत ही बड़ा ब्रांड था, बहुत ही बड़ा रिलायबल ब्रांड था, बट टेक्नोलॉजिकल शिफ्ट को जो है उसने एक्सेप्ट नहीं कर पाया और वो जो है एक्सटिंग्विश हो गया। तो इसी तरह से Maruti suzuki ना एक्सटिंग्विश हो जाए, इसलिए उनको जो है ये इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की जो टेक्नोलॉजी है उसको जो है क्रैक जरूर करना ही पड़ेगा। देखिए दोस्तों, तो देखिए दोस्तों prototype of electrical WagonR is under trial. तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ थी, काफ़ी बड़ी बज़ थी। देखिए पिछले छः सात महीने से जो है वो जो है वैगन आर के जो है इलेक्ट्रिकल व्हीकल को, इलेक्ट्रिकल वेरिएंट को जो है पचास साठ मॉडल उन्होंने बना दिए हैं, उनको जो है डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस में जो है टेस्ट करते जा रहे हैं और रोड रोड के रोड टेस्ट कर रहे हैं वो, ताकि जो है उनकी प्रैक्टिकल सूटेबिलिटी जो है फिजिबिलिटी उनको पता चल सके क्या क्या उनमें जो है प्रॉब्लम्स है और उसको जो है क्लैरिफाई कर सके वो। तो देखिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें इसी तरह मोटिवेट करते रहिए। जय हिंद।